तो दोस्तों इस वीडियो में आपसे मैं BA Physical Education Course के वारे में आपसे मैं इस वीडियो में डिसकस करने वाला हूँ तो आपका स्वागत है दोस्तों मेरे इस चैनल में तो आप इस वीडियो को अंत तक जरूर देखें क्योंकि आपको इस वीडियो के मादम से काफी अच्छी जानकारी आपको प्राफ्त हो जाएगी और आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में और भी काफी सारे कोर्सस के वारे में भी वीडियो मिल जाएंगी आप इस वीडियो के खतम हुने के बाद उन वीडियो को भी जरूर देखिएगा तो चलिए अब हम अपनी इस वीडियो को शुरू करते हैं तो अगर आपसे मैं BA Physical Education course के बारे में आपसे मैं डिस्कस करूँ तो BA का मतलब होता है Bachelor of Arts और BA Physical Education का जो course है जै कोर्स एक Undergraduate Level की डिगरी का course होता है तो जै कोर्स तीन वरश का course होता है जिसमें कुल 6 semester होते हैं तो BA Physical Education का जो course है जै कोर्स एक शारिरिक शिक्षा से संबंदित होता है तो जै एक एक एसा course है जिसमें students को fitness, sports, games और शारिरिक गतिविदियों के वारे में study करवाया जाता है तो BA Physical Education में students को शारिरिक शिक्षा के साथ साथ theoretical की जो knowledge होती है बहुत भी student को दी जाती है इस course में शारिरिक, सवस्थिय, व्याम, विग्यान, खेल कूद, जोगा, एक सेक्टरा चीज़े students को पढ़ाई जाती हैं इसमें आपको व्याम, विग्यान के वारे में भी आपको पढ़ाया जाता है जिसमें आप शारिरिक, गतिविदियों के scientific principles, शारिरिक, अभिक्रिय, अहार, सवस्थिय, व्याम, प्रक्रिय, एक सेक्टरा चीज़ों का आपको ग्यान परदान होता है इसमें आपको खेल कूद के तरीके भी आपको सिखाया जाता है जिसमें आपको खेल कूद के तरीके नियम और उनमें उपयोग हुने वाली वियस्ताओं के वारे में भी आपको सिखाया जाता है आपको जोग के वारे में भी आपको पढ़ाया जाता है जो कि आपकी मानसिक स्वस्थ्य के लिए काफी मतपूरन रोल प्ले करती है तो इस कोर्स को पूरा करने के बाद दोस्तों आप जोव की काफी सारी अची पॉसिविलिटीज आप पास सकते हो तो अगर आप इस कोर्स को करने के बाद अगर आप अपनी स्टडी को आगे कंटीनू रखना चाते हो तो दोस्तों आप मे के लिए भी आप अप्लाई कर सकते हो अभी आपसे मैं इलिजिविलिटी क्राइटीरिया के बारे में आपसे मैं डिसकस करने वाला हूँ कि जनी आप इस कोर्स में आखिर किस परकार से अड्मिशन ले सकते हो तो इस कोर्स में आपको ड्मिशन लेने के लिए दोस्तों आपको जो ट्वैल्थ की जो क्लास है उसे आपको पास करनी पड़ेगी आपको जो ट्वैल्थ की जो क्लास है उसे आपको 50% मार्क से ज़ाद आपको पास करनी पड़ेगी तो तबी आप इस कोर्स के लिए इलिजिवल हो पाओगे तो आप 12th की कलास आप किसी भी स्ट्री में पास कर सकते हो और साथ में दोस्ता हम आपको जे भी बताना चाहता हूँ काफी सारी उनिवर्सिटिस का जो इलिजिविलिटी क्राइटिरिया है इस कोर्स के रिगार्डिंग बौर डिफरेंट भी हो सकता है अब ये आपसे मैं जोग परफाल्स के वारी में आपसे मैं डिसकस करने वाला हूँ ये गर आप इस course को पुरा कर लेते हो, आपको किस परकार की job मिल सकती है, तो दोस्तों आप sports manager बन सकते हो, आप sports nutritionist बन सकते हो, आप physical therapist बन सकते हो, आप sports coach बन सकते हो, आप physical education teacher बन सकते हो, इसकी इलावा दोस्तों आप personal trainer की जो job उसे भी आप हासिल कर सकते हो, तो जैसे अब आपकी personal skill और knowledge की उपर depend करता है कि आपको कौँ से sector में आपको job मिल सकती है, अभी आपसे में slayvers के बारे में आपसे में discuss करने वालाओं की जने आप इस course में आखिर किस परकार का जो slayvers होता है, उसे आप study करते हो, तो इस course में आप adapted physical education, biology, motor development and behavior, human, physiology, safety and first aid, एक सेक्टरा ज कई सारे subjects होते हैं, जो आपको इस course के दोरान आपको करवाई जाते हैं, और साथ में दोस्तों मैं आपको जे भी बताना चाहता हूँ कि काफी सारी universities के slayvers के हिसाफ से, जे जो subject हैं, बहुत different भी हो सकते हैं, तो दोस्तों इस बीडियो में मैंने आपसे BA physical education course के बारे में देखता है कि आपको इस बीडियो के मादब से काफी अच्छी जानकारी आपको प्राफ्त हुई होगी, और अगर आपको किसी भी प्रकार का कोई doubt है, तो दोस्तों आप नीचे मुझे comment box में comment करके पूछ सकते हो, नहीं तो आपको इस बीडियो के description में और ये काफी सारे courses क अगर आपको जै बीडियो को लाइक कर सकते हो, और चैनल को सबस्क्राइब करना मत बूलना, धन्यवाग